हेलो दोस्तों, IT online education में एक बार और आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं एक नई फैंटास्टिक वीडियो लेकर के आया हूं जिसमें आपको Triple C में आने वाले महत्वपूर्ण शॉर्टकट की के बारे में बताया जाएगा। अगर आप ऐसे शॉर्टकट की पढ़ कर जाते हैं तो आसानी से Triple C पास हो जाएंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Go now. Control A, these two keys will select all text और अदर ऑब्जेक्ट। कंट्रोल ए एक ऐसा शॉर्टकट की है जिसके माध्यम से हम पूरे पेज को एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं। शॉर्टकट की एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा हम अपने computer नॉलेज को बहुत बेहतर बना सकते हैं और कम समय में अधिक कार्य कर सकते हैं, अपने समय को सेव कर सकते हैं। Control B, bold highlighted text, यानी जितने टेक्स्ट को हमने सेलेक्ट किया उस टेक्स्ट को बोल्ड में करने के लिए हम इसका उपयोग करते हैं। जैसा कि यहाँ हम दिखा रहे हैं, जैसे ये बोल्ड दिया है, यह बोल्ड है, इसका उपयोग करने से ऐसे शॉर्टकट की बोल्ड हो जाता है। आगे दिया है दोस्तों, आगे दिया है control C, copy any selected text और अनदर ऑब्जेक्ट। जितने टेक्स्ट को या ऑब्जेक्ट को हम सेलेक्ट करेंगे उसको कॉपी करके डुप्लीकेट बनाना चाहते हैं तो कंट्रोल सी बटन प्रेस करके बना सकते हैं। कंट्रोल डी, कंट्रोल डी के द्वारा हम बुक मार्क को ओपन करके वेब ब्राउज़र पर हम डायरेक्ट जा सकते हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से डायरेक्ट जंप कर सकते हैं। यानी किसी भी सॉफ्टवेयर को चला रहे हैं और उस पर हम जंप करना चाहते हैं तो हम आसानी से जंप कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कंट्रोल डी दिया हुआ है। आगे दिया हुआ कंट्रोल ई, सेंटर टेक्स्ट। किसी भी टेक्स्ट को अगर लिखते हैं और उस टेक्स्ट को हम सेंटर में करना चाहते हैं तो इस बटन को हम प्रेस करेंगे, वहाँ से सेंटर हो जाएगा। कंट्रोल ई, सेंटर टेक्स्ट। जिस टेक्स्ट को हम लिखते हैं उस टेक्स्ट को अगर चाहते हैं अपने computer के बीच में स्क्रीन पर करने के लिए तो कंट्रोल ई प्रेस प्रेस कर देंगे और जो हमारा टेक्स्ट सेलेक्टेड आएगा वो हमारे बीच स्क्रीन पर आ जाएगा। कंट्रोल एफ, फाइंड विंडो, यानी जो विंडो को ओपन किए हैं वह विंडो को हम फाइंड करके अलग-अलग विंडो पर जंप करके कार्य कर सकते हैं। Control G, open find in a browser and word processor, यानी जो वर्ड प्रोसेसर और ब्राउज़र हम खोले हैं उसको हम कंट्रोल जी से ओपन कर सकते हैं और उसे फाइंड कर सकते हैं, खोज सकते हैं। Control H, open the find and replace in notepad, Microsoft Word and WordPad.
कंट्रोल एच के द्वारा हम किसी भी टेक्स्ट को, वर्ड को या सेंटेंस को रिप्लेस कर सकते हैं, यानी उस स्थान पर दूसरे वर्ड को रिप्लेस कर सकते हैं, चाहे वह नोटपैड सॉफ्टवेयर में हुआ या फिर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हुआ या वर्डपैड में हुआ। दोस्तों, शॉर्टकट की एक ऐसा माध्यम है जो computer में स्मार्ट बना सकता व्यक्ति को, क्योंकि एक ऐसा यह माध्यम है जिससे व्यक्ति अपने समय को बचा सकता है और अधिक से अधिक कार्य कर सकता है। तो आगे दिया है दोस्तों कंट्रोल आई। कंट्रोल आई का शॉर्टकट की का मतलब होता है इटालिक टेक्स्ट, यानी टेक्स्ट को सेलेक्ट करके उसे टेढ़ा एक नए लुक में देने के लिए कंट्रोल आई का प्रयोग करते हैं। Control J, view download in browsers and set justify alignment in Microsoft Word. Microsoft Word से हम अपने टेक्स्ट को जस्टिफाई करते हैं, सेंटर में करना या फिर उसके दोनों साइड को इक्वल करना, ये सारा फंक्शन कंट्रोल जे से हम करते हैं। कंट्रोल के, किसी भी डॉक्यूमेंट को अगर हम बना लिए हैं, चाहे वह माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का हुआ या पेंट का हुआ या फिर अदर प्रोग्राम का हुआ, उसे हम HTML से अगर लिंक करना चाहते हैं तो HTML एडिटर में जा कर के और उसे पेस्ट कर फिर कंट्रोल के बटन प्रेस करके उसे हाइपर लिंक कर सकते हैं। आगे दिया कंट्रोल एल। कंट्रोल एल का मतलब होता है दोस्तों लेफ्ट अलाइन द टेक्स्ट, यानी select address bar in browser और left align text in a word processor. किसी भी वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर में जा कर के कंट्रोल एल प्रेस करेंगे टेक्स्ट को सेलेक्ट करके, तो वह हमारा जो टेक्स्ट है सेलेक्टेड वह लेफ्ट साइड चला जाएगा और वह लेफ्ट साइड से इक्वल दिखाएगा। Control M, indented selected text in a word processors and other programs, यानी यह किसी भी प्रोसेसर प्रोग्राम जैसे वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम के माध्यम से टेक्स्ट को सेलेक्ट करता है और न्यू पेज देता है। आगे दिया है कंट्रोल एन, यह कंट्रोल एन बटन प्रेस कर किसी भी सॉफ्टवेयर में हम नया डॉक्यूमेंट बनाकर तैयार करते हैं। Control O, open a file in most program. Control O से हम किसी भी सॉफ्टवेयर में ओपन करते हैं, फाइल को ओपन करते हैं, चाहे वो एम एस वर्ड हो गया, चाहे वो एम एस एक्सेल हो गया या फोटोशॉप हो गया, किसी भी फाइल में हम कंट्रोल ओ से फाइल को ओपन करते हैं। कंट्रोल पी, कंट्रोल पी हर सॉफ्टवेयर में काम करने वाला शॉर्टकट की है, जिससे जो भी हम डॉक्यूमेंट बनाए उस डॉक्यूमेंट को आसानी से प्रिंट कर सकते हैं। आगे दिया control R, reload page in browser और राइट अलाइन टेक्स्ट, यानी जो भी टेक्स्ट को हम लिखते हैं उस टेक्स्ट को राइट साइड करने के लिए, राइट साइड से इक्वल दिखाए, राइट साइड करने के लिए हम कंट्रोल आर का प्रयोग करते हैं वो वर्ड प्रोसेसर में। कंट्रोल एस, जो भी डॉक्यूमेंट अगर हम बनाते हैं उस डॉक्यूमेंट को फाइल के रूप में सेव करने के लिए कंट्रोल एस ऑप्शन को प्रेस करते हैं shortcut key. Control T, create a new tab in an internet browser और adjust tabs in word processor. Control T का प्रयोग करके हम एक नए टैब को खोल सकते हैं इंटरनेट ब्राउज़र के माध्यम से। कंट्रोल यू, जिस भी टेक्स्ट को हम सेलेक्ट किए हैं उस टेक्स्ट को हम अंडरलाइन कर सकते हैं कंट्रोल you से। Control V, paste any text और another object that has been copied. जिस ऑब्जेक्ट को हमने कॉपी किया था उस ऑब्जेक्ट को एक स्थान पर या दूसरे स्थान पर ले जा करके पेस्ट कर सकते हैं। Control W, close open tab in a browser और close a document in Word. Control W के द्वारा हम जो ब्राउज़र ओपन किए हैं, जो डॉक्यूमेंट ओपन किए हैं, उसको हम क्लोज कर सकते हैं। कंट्रोल एक्स, जो भी टेक्स्ट को हमने सेलेक्ट किया उस टेक्स्ट को कट करना चाहते हैं, यानी वहाँ से हटाना चाहते हैं, तो उसे सेलेक्ट कर कंट्रोल एक्स बटन प्रेस कर देंगे, वह आसानी से कट हो जाएगा। Control Y, these keys will redo any undo action. अगर हम कोई गलती कर देते हैं और रीडो बटन प्रेस कर देते हैं, पेज पर पुनः लाने के लिए अंडो बटन का प्रयोग करते हैं और हटाने के लिए रीडो बटन का प्रयोग करते हैं। Control plus end, move cursor to the end of a document instead of end of the line. Control plus end button का प्रयोग करके हम अपने कर्सर को जो पेज होता है, पेज के सबसे निचली लाइन पर हम जंप करा सकते हैं और वहाँ से कोई भी टाइप करना है तो टाइप कर सकते हैं। कंट्रोल जेड, कंट्रोल जेड के द्वारा हम अपने डॉक्यूमेंट को, जो डॉक्यूमेंट इरेज कर देते हैं या डॉक्यूमेंट से कोई गलती से गलत टाइप हो जाता है तो उसे हटाने के लिए हम कंट्रोल जेड का प्रयोग करते हैं। आगे दिया है control plus E S C, escape की इसको बोलते हैं। Open the window start menu, यानी विंडोज़ को ओपन करने के लिए हम स्टार्ट मेन्यू लाते हैं कंट्रोल ई एस सी की के द्वारा। आगे दिया है control, control plus tab, control button के साथ टैब बटन प्रेस करना। Which between, switch between open tabs in browser और अदर टैबलेट प्रोग्राम। जो ब्राउज़र हम बहुत सारे ब्राउज़र को एक साथ जब ओपन कर देते हैं वो टास्क बार पे दिखाता है कौन कौन से टेक्स्ट ओपन है, तो उस टेक्स्ट को जो भी हमारा टैब्स ओपन रहता है उसके माध्यम से जब कंट्रोल टी प्रेस करते हैं तो बहुत सारे जो ओपन टैब रहते हैं वो सारे टैब हमारे स्क्रीन पर दिखाते हैं। जिस टैब पर हमें काम करना उस टैब पर आसानी से हम जंप करके काम कर सकते हैं। Control plus shift plus tab will go backwards right to left, यानी अपने जितने टैब्स खोले हैं उन टैब्स से बैकवर्ड और फॉरवर्ड में जंप कर सकते हैं। List of common control key shortcut, कुछ ऐसे कॉमन कंट्रोल की दिया हुआ है जिसके बारे में आगे देखा जाएगा।
कंट्रोल ए, कंट्रोल ए के द्वारा सारे टेक्स्ट को एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं जो हमारे पेज पर हैं। कंट्रोल बी, कंट्रोल बी के द्वारा सभी टेक्स्ट को एक साथ बोल्ड कर सकते हैं जितने सेलेक्ट हैं। कंट्रोल सी, कंट्रोल सी के द्वारा सभी सेलेक्टेड टेक्स्ट को हम कॉपी कर सकते हैं। कंट्रोल डी, सभी सेलेक्टेड टेक्स्ट को बुक मार्क के द्वारा हम ओपन कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के द्वारा। Control E, centre text, text को हम सेंटर कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस बिग ब्रैकेट को प्रेस करके हम अपने फंड साइज़ को, जो भी टेक्स्ट लिखते हैं उसके फंड साइज़ को डिक्रीज कर सकते हैं, अर्थात उसे छोटा कर सकते हैं। Control plus big bracket single increase font size, यानी फंड साइज़ को हम इंक्रीज कर सकते हैं, अर्थात उसे बढ़ा सकते हैं सिंगल ब्रैकेट के साथ। Control plus is equal to toggle font subscript, यानी टुगल फंड सबस्क्रिप्ट का अर्थ होता है कि हम अपने लिखे गए टेक्स्ट के साथ सब स्क्रिप्ट लगा सकते हैं। जैसे साइंस में लिखते हैं ओ टू, तो ओ टू, टू नीचे रहता है और ओ थोड़ा सा बड़ा रहता है। Shift plus control plus is equal to toggle font superscript, जैसे हम मैथ में लिखते हैं एक्स स्क्वायर, वैसे ही हम इसमें सुपर स्क्रिप्ट सेट कर सकते हैं। आगे दिया है दोस्तों control plus end button end of document और विंडो, यानी इस बटन को प्रेस करके हम अपने डॉक्यूमेंट के विंडो के एंड में जा सकते हैं, सबसे नीचे जा सकते हैं अंत तक। Control plus home top start, यानी हम अपने मेन मेन्यू में जा सकते हैं जहाँ से स्टार्ट किए हैं। कंट्रोल प्लस इंसर्ट उसे कॉपी कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस पेज डाउन हम अपने अंत पेज पर जा सकते हैं। जैसे दस पेज का कोई डॉक्यूमेंट हमारा है तो उस डॉक्यूमेंट के अंतिम पेज पर हम जा सकते हैं। Control plus page up, control plus page up button को प्रेस करके हम प्रीवियस टैब पर जा सकते हैं। Control plus tab, control plus tab button को प्रेस करके हम नेक्स्ट विंडोज़ पर जा सकते हैं और नेक्स्ट टैब पर जा सकते हैं। Shift plus control plus tab के द्वारा हम प्रीवियस विंडो और टैब पर जा सकते हैं, जिस जिस पर वर्क कर, कर रहे थे उस पर हम जा सकते हैं। कंट्रोल प्लस प्लस बटन को प्रेस करके हम प्रीवियस वर्ड पर जा सकते हैं, जो हमने पीछे अभी वर्ड को टाइप किया उस वर्ड पर जा सकते हैं। Control plus next word, control plus next word को प्रेस करेंगे तो अगले वर्ड पर चले जाएंगे, जिस वर्ड को टाइप किया उससे अगले वर्ड पर चले जाएंगे।